अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी इतनी ज़बरदस्त है, बच्चे तो बच्चे बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब Chicken Nuggets हम बना रहे हैं, लेकिन दो अलग-अलग तरीके से बनाएंगे। सिंपल एक ही तरीके से नहीं बनाएंगे, एक न्यू तरीका है उस तरीके से हम बनाएंगे। तो एक ही बार जब हम नगेट्स बना रहे हैं तो क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा बढ़ा दें और दोनों फ्लेवर्स के आप बना लें। इस तरह से नगेट्स बना के आप स्टोर भी कर सकते हैं और इफ्तारी में जब आपका दिल जाए बस इसको फ्रीज़र से निकालें, फ्राई करें और नगेट्स तैयार मिनटों में। तो चलिए जल्दी से चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। इसके लिए मैंने यहाँ पर Chicken ले लिया है। Ingredients क्वांटिटी आपको सारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बोनलेस Chicken लेनी है, इस तरह इसके छोटे छोटे पीस कर लें, छोटी छोटी सी बोटियाँ बना लें इसकी। अच्छा, इसमें हम ब्रेड बिल्कुल नहीं डालेंगे। ब्रेड, Chicken Nuggets में क्या होता है कि ब्रेड डाल देते हैं, अगर आपको पसंद है तो आप डाल दें, क्वांटिटी थोड़ी बढ़ जाती है, लेकिन मैंने यहाँ पर ब्रेड का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर मैं कुछ मसाले डालूंगी जिसकी वजह से इस नगेट्स का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। कोशिश करें ये सारे मसाले आप ज़रूर डालें। तो Kutti Laal Mirch ली है, Namak लिया है, Mustard powder लिया है, Paprika लिया है, कुटी हुई काली मिर्च ली है, प्याज वाला पाउडर लिया, Onion पाउडर जो होता है वो, और गार्लिक पाउडर लिया है, मतलब लहसुन का पाउडर लिया है। और इन सारे मसालों को इसमें डाल देंगे। यकीन माने नगेट्स का टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है इन मसालों के साथ, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा मैंने इसमें Soya sauce अब डाल दिया है और बस इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़्यादा मैंने मसाले इसमें शामिल नहीं किए, बस बेसिक से इसमें मसाले कुछ मसाले जाते हैं जिसकी वजह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसको मैं बिल्कुल भी चॉप वगैरह नहीं करूँगी, इसको इस तरह से हाथ से ही मैं अच्छे से कूट लूँगी। इससे भी फ्लेवर नगेट्स का बहुत अच्छा आता है। अगर आप चाहें तो इसको चॉप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बस मैंने इसको हाथ से ही कूट लिया है। इसकी छोटे छोटे से चंक्स हैं जो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, बिल्कुल ही फाइन नहीं पीसा बिल्कुल भी मैंने इसको। तो इसको हाथ से ही मैं इस तरह से नगेट्स का शेप दे दूँगी। अगर आप चाहें आपसे ये शेप ना बन पाए तो आप किसी भी शॉपर वगैरह में इस नगेट्स को अच्छे से सेट करें और फैला दें। फैलाने के बाद आप इसको फ्रीज़ कर दें और बस जब ये फ्रीज़ हो जाएं तो शॉपर के साथ ही आप इसको इस तरह से बॉक्सेस में काट लीजिएगा छुरी के साथ, तो ये इजीली शेप इसका बन जाता है। तो अब मैंने यहाँ पर Anda बीट करके रख लिया था। और होता क्या है कि नगेट्स में है ना डबल कोटिंग होती है। डबल कोटिंग की वजह से नगेट्स का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। आप कोशिश ये करें कि आप डबल कोटिंग ही करें। मैंने अभी आपको दिखाई है कि मैं डबल कोटिंग कर रही हूँ, लेकिन मैंने सारे नगेट्स में नहीं की थी क्योंकि मेरे पास Bread Crumbs कम थे और ऐसा कोई चीज़ थी भी नहीं घर में कि मैं Bread Crumbs और बना सकती। तो यहाँ मैंने नगेट्स को सिंपली अंडे में डिप किया, उसके बाद Bread Crumbs में इसको कोट करूँगी। कोट करने के बाद इसको दोबारा से मैं अंडे में डिप कर दूँगी और दोबारा से सेम इसी तरह से मैं इसको कोट कर लूँगी, तो डबल कोटिंग हो जाएगी। आप चाहें तो डबल कोटिंग कर लें, डबल कोटिंग ही बेस्ट है नगेट्स के लिए। अगर आप नगेट्स बना रहे हैं तो कोशिश ये करें कि आप डबल कोटिंग ही करें, सिंगल से अच्छी रहती है डबल कोटिंग। क्रिस्प भी अच्छा आता है, टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है नगेट्स का। तो नगेट्स के लिए एक ये मतलब सीक्रेट भी है डबल कोटिंग, तो आप इसी पे फोकस ज़्यादा दीजिएगा। मेरे पास थे नहीं Bread Crumbs तो इसलिए मैंने सिंगल कोटिंग की है। बस ये एक ही आपको डबल कोट करके दिखाया, बाकी जितने भी मेरे नगेट्स हैं उन सबको मैं सिंगल ही कोट करूँगी।
उसके बाद हमने क्या करना है, इसको ये जो मैंने बना के रखा है अपना माल मसाला नगेट्स वाला, इसको मैंने हाफ़ कर लिया था। हाफ़ जो है मैंने प्लेन बना लिए थे और हाफ़ जो है उसके साथ मैं थोड़ी सी हेरा फेरी करूँगी जिससे इसका फ्लेवर चेंज हो जाएगा। तो इसमें मैं Koaila रख दूँगी साइड में, इसमें ऑयल के चंद ड्रॉप मैं डालूँगी दहकते हुए कोयले में। इसको कवर करके तकरीबन एक से दो मिनट में छोड़ दूँगी। इससे क्या होगा, हमारे स्मोकी से मज़ेदार से Chicken Nuggets बन के तैयार होंगे। इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। आप एक बार ट्राई करेंगे ना तो वैसे तो लोग हैं ही इसके दीवाने, और ज़्यादा दीवाने हो जाएंगे इस नगेट्स के। बाहर के नगेट्स खाना बिल्कुल ही आपके घर वाले छोड़ दें, आपके बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये वाला फ्लेवर। आप एक दफ़ा ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये सारे नगेट्स मैंने इस तरह से बना के रख लिए थे। आप इसको पहले प्लेट में ही फ्रीज़ करें, फिर किसी भी प्लास्टिक बैग में, जिप लॉक बैग में इसको डाल के फ्रीज़र में फ्रीज़ कर सकते हैं। ये आराम से फ्रीज़ हो जाएंगे और एक दो महीना कहीं नहीं जाएंगे। तो इसको मीडियम लो फ्लेम पे हमने फ्राई करना है। मीडियम या मीडियम हाई फ्लेम पे इसको फ्राई नहीं करना, मीडियम लो फ्लेम पे इसको फ्राई करें ताकि हमारी जो Chicken है वो अच्छे से अंदर से पक जाए, गल जाए, कच्ची ना रहे। उसके अलावा इस पर क्रिस्प भी बहुत अच्छा है। अगर आप फ्लेम हाई रख के इसको फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से जल कलर इनका चेंज हो जाएगा और अंदर से ये कच्चे ही रहेंगे। इसको जितना आप पकाएंगे ना उतने अच्छे क्रिस्पी भी होंगे और अंदर से हमारी Chicken भी अच्छे से गल जाएगी। तकरीबन इसको एक साइड पे आप दो मिनट पकाएँ, इतनी कोशिश करें और बस ये हमारे मज़ेदार से नगेट्स बन के तैयार हो जाएंगे, वो भी चंद मिनटों में। मैंने इस नगेट्स में ना आ, मसाले थोड़े ज़्यादा रखे हैं, थोड़ा स्पाइसी बनाया है क्योंकि हमारे घर में जो बच्चे हैं ना वो भी स्पाइसी खाते हैं और हम लोग भी स्पाइसी ही खाते हैं और हमें स्पाइसी पसंद है, फीके फीके नगेट्स अच्छे नहीं लगते। लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं या फिर आप लोग भी स्पाइसी पसंद नहीं करते तो मसाले वगैरह आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। Kutti Laal Mirch भी स्किप कर सकते हैं आप, लेकिन बाकी के मसाले ज़रूर ज़रूर शामिल कीजिएगा, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस नगेट्स में। अच्छा, इसका अंदर से आप देख लें, लुक अंदर से इसका कैसा है और टेक्सचर कैसा है। साइड में देखें आपको कोटिंग दिख रही है Bread Crumbs और अंडे की। ये कोटिंग नगेट्स में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसी की वजह से इसका टेस्ट इन्हेंस होता है और दिखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं। अच्छा, इसका शेप आप अपनी मर्ज़ी से बड़ा छोटा कर सकते हैं। आप चाहें तो बड़े स्क्वायर्स काट लें, चाहें तो छोटे छोटे स्क्वायर शेप के बनाएं, आपकी मर्ज़ी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।